कुशवाहा का हिस्सा बनता है कि नहीं, सीधा बताइए ना भाई।
और बयान किस तरह के हिस्से की बात कर रहे हैं? राजनीति में क्या हिस्सा होता है? वो उनको तो ससम्मान बुलाया गया है। अगर वो रहना चाहते हैं तो रहें, जब जाना चाहते हैं चले जाएं। उनके लिए अपना राजनीति में देखिए, लोकतंत्र में बिल्कुल दरवाजे खुले रहते हैं। कौन नेता बीजेपी के संपर्क में है? हमने तो स्पष्ट कहा है कि जिसके बारे में वो कह रहे हैं कि बड़े बड़े नेता, बड़े नेता में से वही नेता संपर्क में थे, जो बोल रहे हैं वही नेता संपर्क में है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार की राजनीति में क्या अभी बहुत कुछ और देखना बाकी है? महागठबंधन बिहार में बन तो गया, Upendra Kushwaha जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी बन गए, नीतीश कुमार ने गले लगाकर उनका स्वागत किया था, वो दृश्य आपको याद होगा, Upendra Kushwaha का क्या गर्मजोशी से स्वागत हुआ था। लेकिन अब जब Upendra Kushwaha बीजेपी में शामिल होने जा रहे हैं, ऐसी चर्चाएं हैं। नीतीश कुमार से भी जब हमने सुबह में सवाल किया तो नीतीश कुमार ने साफ साफ कह दिया कि कुछ लोगों को जब हम बढ़ा देते हैं तो वो कहीं चले जाते हैं। इससे पहले आपने आरसीपी सिंह के प्रकरण में भी देखा। लेकिन अब Upendra Kushwaha ने भी सामने से नीतीश कुमार से सवाल किया है, नीतीश कुमार से हिस्सा मांगा है। इस वक्त की जो बड़ी खबर निकल के आई, देखिए इससे पहले वाले वीडियो में हमने वो ट्वीट भी आपको दिखाया है कि ट्वीट करके Upendra Kushwaha ने क्या कुछ लिखा है। Upendra Kushwaha ने नीतीश कुमार से अपना हिस्सा मांगा है, उन्हें अपना बड़ा भाई बताया है, लेकिन यूं ही अगर बड़े भाई के डांटने से छोटा भाई छोड़कर चला जाए तब तो होने लगा। हमारे साथ Jayant Raj बिहार सरकार के मंत्री मौजूद हैं। Upendra Kushwaha ने हिस्सा मांगा, मुझे लगता है पहली बार बिहार की राजनीति में नीतीश कुमार से किसी ने हिस्सा मांगा है जेडीयू में। Upendra Kushwaha को हिस्सा मिलेगा ना?
देखिए, जहाँ तक Upendra Kushwaha जी के ट्वीट का बात है, हमने ट्वीट देखा नहीं है, लेकिन आप बोल रहे हैं तो ठीक ही बोल रहे होंगे। राजनीति में इस तरह का बात कभी होता नहीं है कि हिस्सा और ये वाला बात, लेकिन पिछले कुछ दिनों से जो बयान उनका आ रहा है वो बयान किसी न किसी रूप में पार्टी के लिए या महागठबंधन के लिए हितकारी नहीं है। और जहाँ तक हिस्से की बात अगर वो करते हैं तो माननीय नेता नीतीश कुमार जी ने उन्हें शून्य से लेके शिखर तक पहुंचाने का काम किया है। माननीय नेता नीतीश कुमार जी ने उन्हें पहली बार जब वो विधायक बने, उसके बाद उन्हें विधायक दल, विपक्ष के दल का जब हम लोग सत्ता में नहीं थे तब उन्हें विपक्ष के दल का नेता बनाया, उन्होंने नेता प्रतिपक्ष बनाया।
नेता प्रतिपक्ष बनाया,
और नेता प्रतिपक्ष बनाने के बाद वो फिर जब चुनाव में 2005 में हम लोग चुनाव में गए तो चुनाव में गए, चुनाव हम लोग हार गए। चुनाव हम लोग जिस भी परिस्थिति में हुआ, दोबारा चुनाव हुआ, वो चुनाव बुरी तरीके से Upendra Kushwaha जी चुनाव हारे, तीसरे पोजीशन में वो थे। उसके बाद माननीय नेता ने उन्हें महासचिव, प्रधान महासचिव बनाने का काम किया और उसके बाद पुनः वो पार्टी छोड़कर चले गए। पार्टी छोड़कर चले गए, पुनः नेता ने उन्हें राज्यसभा सदस्य बनाया पार्टी में में राज्यसभा सदस्य बनाया और राज्यसभा सदस्य बनाने के बाद पुनः वो पार्टी को छोड़कर चले गए और छोड़कर जाने के बाद पुनः जो है इस बार भी जब इस बार का विधानसभा का चुनाव हुआ, उनकी पार्टी एक भी सीट पूरे बिहार में चुनाव जीत कर नहीं आ पाई। और
हालाँकि उनकी पार्टी ने तो आपके खिलाफ जाकर चुनाव लड़ा था ना, जेडीयू के खिलाफ लड़ा था।
जेडीयू के खिलाफ चुनाव लड़ा था और उनकी पार्टी बिहार में शून्य पे, शून्य सीट पे विजयी हुई, एक भी सीट में विजयी नहीं हुई। उसके बाद माननीय नेता ने उन्हें जो है बिहार में जो है जनता दल यू में संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाया। अध्यक्ष बनाने के बाद एमएलसी बनाने का काम किया और पार्टी में अपने साथ जो है जो पार्टी में द्वितीय पंक्ति का नेता है वो बनाने का काम किया। उन्हें तो लगातार नेता ने सम्मान देने का काम किया है।
मतलब आप मानते हैं कि सिर्फ आपके नेता ने सम्मान दिया, उनके उन्होंने कुछ नहीं किया है?
उन्हें बताना चाहिए कि पिछले दो साल में उन्होंने पार्टी के लिए क्या-क्या किया।
वो तो कह रहे थे कि संगठन को हमने मजबूत किया, घूम घूम कर बिहार भर में दौरा किया।
तो वो, उनके बयान में ही तो दो तरह की बात है। एक तरफ वो कह रहे हैं कि हम हमने संगठन को मजबूत किया और एक तरफ दूसरी तरफ वो ये भी कह रहे हैं कि हमारी पार्टी कमजोर हो रही है।
हाँ, ये उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी कमजोरी है, जेडीयू के बड़े बड़े नेता भी बीजेपी के संपर्क में है। मैं ठीक है, आप बिहार सरकार के मंत्री हैं, आपकी नज़र में भी जेडीयू के कुछ ऐसे नेता हैं जो बीजेपी के संपर्क में हैं?
जो बयान दे रहे हैं स्पष्ट रूप से उनके बयान से ये प्रतीत होता है कि वो ही संपर्क में है, बीजेपी हो या जिस भी दल के संपर्क में है वो ही संपर्क में है, इसलिए वो बयान दे रहे हैं।
बीजेपी के मतलब उपेन्द्र कुशवाहा का हिस्सा बनता है कि नहीं, सीधा बताइए ना भाई।
और बयान किस तरह के हिस्से की बात कर रहे हैं? राजनीति में क्या हिस्सा होता है? वो उनको तो ससम्मान बुलाया गया है, अगर वो रहना चाहते हैं तो रहें, जब जाना चाहते हैं चले जाएं। उनके लिए अपना राजनीति में देखिए लोकतंत्र में बिल्कुल दरवाजे खुले रहते हैं, जिनको आना है आता है, जिनको जाना है चला जाता है। लेकिन जाने से पहले लोग तरह तरह की बातें करते हैं। ये संदर्भ उनका लगता है कि तरह तरह की बातें करने का जो संदर्भ है इसी से प्रतीत होता है कि वो अब कहीं ना कहीं उनका जदयू से मन भर चुका है और वो अब कहीं जाना चाहते हैं।
मतलब ये साफ दिख रहा है आपको कि मतलब जेडीयू में कोई तरह की टूट नहीं है, उपेंद्र कुशवाहा का मन भर गया। आप तो ये कह रहा,
देखिए जदयू में कहीं किसी तरह की टूट नहीं है।
वो तो कह रहे थे कि बड़े बड़े नेता बीजेपी के संपर्क में है।
कौन नेता बीजेपी के संपर्क में है? हमने तो स्पष्ट कहा है कि जिसके बारे में वो कह रहे हैं कि बड़े बड़े नेता, बड़े नेता में से वही नेता संपर्क में थे, जो वो बोल रहे हैं वही नेता संपर्क में है।
उन्होंने तो कहा, कई बार हमने भी पूछा उनसे तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमारी ऐसी कोई इच्छा नहीं है, ऐसी कोई बात ही नहीं है, कोई बीजेपी से बात नहीं है।
वो तो जब कब क्या बोलते हैं उसके बारे में हमको नहीं बोलना, ये सारा बात विशेष बात वो खुद ही अपना बता देंगे। उनके लिए जो है विशेष बात करने के लिए उनके पास खुद ही आपको बात करना पड़ेगा।
अंतिम सवाल आपसे यह है कि आपको लगता है जेडीयू जो इतनी बड़ी पार्टी बनकर तैयार हुई, इतना बड़ा संगठन है, ये नीतीश कुमार की मेहनत का बदौलत है, इसमें किसी का कोई हिस्सा नहीं है?
देखिए माननीय नेता नीतीश कुमार ने जदयू को शून्य से शिखर तक पहुंचाया है। आज हमारी सरकार बिहार में चल रही है, हमारे इतने इतने सांसद हैं, केंद्र में भी हमारे लोग कई बार मंत्री रहे हैं और यहाँ तक कि नेता ने, माननीय नेता नीतीश कुमार जी ने कई लोगों को बढ़ाने का भी काम किया है।
तो मतलब आप मानते हैं कि
उसमें से एक लोग Upendra Kushwaha जी भी हैं।
आप मानते हैं कि आप भी मंत्री बने या आप चुनाव जीत के आते हैं तो नीतीश कुमार के चेहरे के बदौलत?
जी बिल्कुल, अगर हमें हमारी पार्टी सबसे पहले दल है, दल के बाद ही कोई व्यक्ति है, दल के बाद ही कोई व्यक्ति है और दल में नेता का चेहरा सबसे ज़्यादा मजबूत चेहरा है। पूरे बिहार नहीं पूरे देश में नेता के चेहरे पे कोई सवाल नहीं है। हर जगह नेता के चेहरे को ससम्मान देखा जाता है और हमारे नेता शुचिता के प्रतीक हैं और वो ये भी नहीं मानते हैं। अगर Upendra Kushwaha जी छोड़ के चले गए थे, उन्होंने आग्रह किया तो वो फिर वापस आ गए और उन्हें सम्मान ही दिया गया है। कई कई बार सम्मान दिया जाता है, लेकिन कुछ लोगों की इच्छा और आकांक्षा इतनी बड़ी होती है जिसे पूरा करना किसी के बस की बात नहीं।
आपको लगता है नहीं, आपको लगता है Jayant Raj जी वो अपने आप को खुद को नीतीश कुमार का उत्तराधिकारी मानने लगे थे या ऐसी बात है?
अरे उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी कोई किसी का बनाता नहीं है। अगर हमारे मन में ऐसी कोई इच्छा हो जाएगी तो जो है उसका कोई ये मतलब नहीं है।
अंतिम सवाल आपसे, आगे तो खूब झगड़ा होने वाला है, खूब लड़ाई फसाद होने वाला है, तो मतलब राजनीतिक लड़ाई तैयार है
नहीं नहीं, ऐसा हम लोग जदयू के लोग लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं। हम लोग हम लोगों के पास ऐसा कोई लड़ाई झगड़ा करने का समय नहीं है और लड़ाई झगड़ा हम लोग करते भी नहीं। कई लोग पार्टी में आए हैं, कई लोग पार्टी छोड़ के गए हैं, लेकिन पार्टी जहाँ है, पार्टी का एक सिद्धांत है, नीति है, उस नीति सिद्धांत के अनुसार पार्टी काम करती है और आगे भी करती रहेगी।
देखिए, पार्टी काम करते रहेगी। नीतीश कुमार के मेहनत का ये नतीजा है जो जेडीयू संगठन इतना बड़ा है, इतना विशाल है। और Upendra Kushwaha का हिस्सा, कौन सा हिस्सा, मंत्री Jayant Raj भी पूछ रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।